नमस्कार दोस्तों, NK monitor YouTube channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, कृपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाएंगे, इसलिए लाइक ज़रूर करें। अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, हिंदू धर्म में मंगलवार का दिन हनुमान जी की पूजा अर्चना के लिए बताया गया है और साथ ही शुभ और मंगलकारी भी मंगलवार के दिन को माना जाता है। कहा जाता है अपने हर भक्तों की मनचाही मुरादें हनुमान जी पूरी करते हैं। मान्यता है कि मंगलवार को हनुमान जी का पूजन करने से जीवन में आने वाले सभी कष्ट दूर हो जाते हैं और भक्तों पर प्रभु की कृपा हमेशा बनी रहती है। दोस्तों, मंगलवार को अगर विधि विधान के साथ हनुमान जी की पूजा अर्चना की जाए तो निश्चित तौर पर जीवन में आने वाली हर कठिनाई से अतिशीघ्र छुटकारा मिल सकता है। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि मंगलवार को कौन से ऐसे तीन काम हैं जिनको करने से खुशहाली आएगी और जीवन से बुरा समय खत्म हो जाएगा। नंबर एक, दोस्तों मंगलवार को शाम में हनुमान जी के मंदिर जाएं और हनुमान चालीसा का पाठ सरसों के तेल का दीपक जलाकर करें। ऐसा करना बहुत अधिक फलदायी माना जाता है। नंबर दो, दोस्तों मंगलवार के दिन स्नान करने के बाद सरसों के तेल का दीपक पीपल के पेड़ के नीचे जलाएं। उसके बाद तुलसी की माला से पूर्व दिशा की तरफ मुंह करके ग्यारह बार जप करें। ऐसा करने से जीवन में शनि दोष का प्रभाव कम हो जाता है। नंबर तीन, दोस्तों मंगलवार के दिन हनुमान यंत्र की स्थापना करें। हनुमान यंत्र की स्थापना करने से सारी परेशानियां दूर होती हैं। साथ ही रोजाना इसकी पूजा भी जरूर करें। बहरहाल दोस्तों, आज के इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो से आपने क्या सीखा नीचे कमेंट में ज़रूर बताएं। दोस्तों मिलते हैं एक इसी प्रकार के अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्टे मोटिवेट, स्टे फियरलेस।